सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Mr.Sing Mechanical को और लेटिस वीडियो की जानकारी के लिए बैल आइकन को गवाना ना भूलें समस्कार दोस्तों मैं हूं मन्मीत सिंग और आप देख रहे हैं Mr.Sing Mechanical दोस्तों आज मैं आपको बताने जाया रहा हूँ ये युनिवर्सल मेंडोर्ट के बारे में VST56U11.2 के बारे में दोस्तों ये एक ऐसा मेंडोर्ट बजार में आया है जिसमें कि आपको software की कोई जुरुत नहीं है आपको software इसमें नहीं करना केवल इसमें आपको करना क्या है कि आपको अपने remote से कुछ buttons को प्रेस करना है जैसे कि आपको input और उसके बाद कुछ code प्रेस करने है बस इन code को प्रेस करके ही आप इस board में software कर सकते हैं आपको अलग से किसी software की जुरुत नहीं है तो आप बहुत ही आराम से इस board को use कर सकते हैं इस board को install कर सकते हैं और software आपको किसी भी तरीके के software की जुरुत नहीं इस board के साथ आपको ये remote मिलता है और ये आपको की pad और इसकी IR वगएरा भी मिलते हैं आईए मैं आपको दिखा देता हूँ बहुत हैं किस तरीके से हम software करते हैं किस तरीके से support ढालते हैं तो देखिए दोस्तों ये इसकी list है पहले आपको अपने resolution को देखना है कि आपका resolution क्या है उस resolution के बाद आपको input और उसके बाद आपको quarts डालने हैं जैसे यहाँ पर सारे इसने resolutions दिये हुए हैं कि आपके resolutions जो हैं वो resolution आप चूज़ कर लिजिए suppose कीजिए कि आपका resolution है तेरा सो चांचाट मुटिप्लाई बाई साथ सौ और सट तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपना remote देना है remote से input बटन को प्रेस करना है यह देखिए दोस्तों input बटन है input बटन को प्रेस करना है उसके बाद आप देख सकते हैं इसने यहाँ code दिया है 20081, तो simply आपको input button को प्रेस करना, जल्दी जल्दी करना है 20081 इस code को प्रेस करना है और आपका software हो जाएगा और आपका board काम करने लगीगा इसका जो service menu code है वो है input 2580 इसको दबा कि आप इसका service mode कोल सकते हैं तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा board है और इसकी performance भी अच्छी है मैं समझता हूँ V56 board से भी अच्छा board है और अच्छी performance देता है तो और इसके साथ-साथ आपको इसमें अलग से software भी डालने की ज़रूत नहीं है, flash करने की ज़रूत नहीं आपको cable coding डालनी है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये information आपको पसंद आई होगी तो मिलेंगे दोस्तों अपनी next video में जैहिन दोस्तों